जब ही आप फ्लाइट बुक कर रहे हूं तो उसमें ये चीज़ दो चीज़ें हैं जो की मुझह लगा कि आपको नच कर लिना चाहिए अगर आप एर करके आदा से बुक कर रहे हो या ए एर कैणिडा से आ फ्लाई कर रहे हो फ्रसत। फ्रॉड कहीं भी हो सकता है ठीक है? यह भी हो सकता है कि जो जहांपर checked in होता है जहांपर आपका baggage को wait किया जाता है हो सकता है आओ आज इस वीडियो के साथ मैं एक नई सीरी शुरू करने जा रहो हो और वो है packing के related ठीक है पुरी packing के related प्लेइस और है ठीक है जिसमें कि आपको Air Canada और Air India इन दो airlines के total baggage policy जो है वो मैं differentiate करके बताऊँ कौन से bag जो है वो आपको purchase करने है और आप क्या-क्या उसमें लेकर जा सकते हो क्या चीज अलाउड है क्या चीज नहीं अलाउड प्लस आपको किस तरह से packing करनी है तो इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से luggage है वो आप लेकर जा सकते हो और कौन-कौन से luggage आप नहीं लेकर जा सकते हो तो सबसे पहले I am gonna start with the Air Canada और इस वीडियो में एक Air Canada के बारे में पूरा description होगा तो एर चैनडा में आपको baggage जो आप क्या-क्या लेकर जा सकते हो तो जो सबसे पहले जो checked in baggage है वो आप दो लेकर जा सकते हो दोनों 23-23 kg के होने चाहिए यह नहीं है कि आपको 23 kg का समालन उसमें ठूसना है नो आपको क्या करना होगा जो 23 kg में तो आपको में आपको मिज़ क अपना जो बैग है उससे फिल अप करो दिकोज दिकोज फ्रॉड कहीं भी हो सकता है ठीक है यह भी हो सकता है कि जो जहां पर checked in होता है जहां पर आपका baggage को वेट किया जाता है हो सकता है उसके नीचे magnet लगा हो क्यों क्योंकि अगर आपका bag एक गराम भी उपर हो गया तो आप से वो चार्ज बसूल लेंगे 100 डॉलर्स और टैक्स जो होंगे वो अलग से होंगे और यह नहीं पता कि 100 आपको Canadian डॉलर्स पे करने होंगे या फिर आपको US डॉलर्स पे करने होंगे तो आपको पांस से लेकर आठ जार तक का जो नुकसान है वो हो सकता है आट अट टाइम और यह पर बैग है अगर आपको दूसरा बैग भी तेई के लोग का हुआ और वहां पर भी नीचे मैगनेट तो पहले पहले से ही है तो फिर वो तेई से जाधा बेट दिखाएगा तो अब दूसरी बात आती है कि उसका साइज क्या होना चाहिए बैग का बैग का जो साइज है इंक्लोडिंग हैंडल और इंक्लोडिंग टायर जो नीचे रोलर से लगे होते है उन सभी को मिला कर 62 इंचिस का होना चाहिए लेन्थ ब्लस ब्रेट प्लस हाइट और फिरसे आपको वही 50 चैक्सेस भू आपको पे करना पड़ सकते हैं जो चेकिन बैगिस है वो ओबरसाइज ना लो तो जो मेन कंपनी हैं जिनके बैगेज बहुत बढ़िया है वर्स्ट वन एज अमेरिकन टॉरिस्टर एंड इस विएईपी विच इस आर तू विच आई पर्सनली प्रफर और इनके जो लेंक्स हैं वह आप डिस्क्रिप्शन में से भी देख सकते हो जो बैगेज है वह एकोन अगर आपने बिस्नेस क्लास ली है तो कैरियर बैगेज में आपको दो चॉइस दी जाती है और दोनों ही आप लेकर जा सकते हो फर्स्ट वन इसकी कैबिन बैग जो की आम तोर पर स्टेंडर आर्टिकल भी कहलाता है और उसकी जो लिमिट होती है वो डाट इस सेवन के आपको कोई भी वेट लिमिट जो है वो नहीं दी जाती तो उसमें जो में चीज यह है कि आप जितना वर्जी उसमें वेट डाल सकते हो लेकिन आप अराम से बिना किसी हैल्प के आप जो ऊपर कैबिन बने होते हैं जहां पर आप अपना समान रख सकते हो उसमें आपको रख देना होगा एजी लिविदाउट अडिकाइड अगर आप या फिर चोटे जो पैट्स है उनके लिए जो बॉक्स बनाए होता है वो भी आ सकता है एरपोर्ट शॉप पर अगर आप कोई शॉपिंग करते हो या फिर कोई डूटी फ्री परचेस करते हो वो इंक्लूटेड हो सकता है कोई स्मॉल रैकेट हो सकते हैं फर एक्जम्पल ट इंडिया में आपने अल्रेडी प्रचेस किया हुआ है और यहीं से अपने कैमरा महां पर लेकर जाओ और आप में से बहुत सारे व्लॉगर हैं जिनके पास का कैमरा है लेकिन इस नाट अडवाइसीबल तो प्रचेस न्यूवान इन कैनड़ा बट इस अडवाइसीवल कि आ इंदर उसमें आपको वह सब मिल जाएगा तो अब बात आती है कि लिक्विट्स कि आप कितना लिक्विड लेकर जा सकते हो तो उसमें आपको लिमिट लगाई गई है वह 100 ml से जादा कैमरा के अंदर नहीं लेकर जा सकते अगर आपने पैकिंग की हुई है और आपके कैरिय ली जाएगे आपको उसे वहीं पर छोड़ना होगा तो अपने लिए क्या चीज है वह पर्स भी अपना अफसाथ लेकर चलती है लार्ज पर्स भी हो जाता है कई बार तो अगर आप लार्ज पर्स एक अडिशनल आप लेकर जाएगे कैबिन बैग और पर्सनल आर्टिकल के चेक कीजिए फर एक्जामपल जो स्मॉल पर्स है वो उसकी जो डिमेंशन से थार तैन इंचेज भाई 12 इंचेज भाई 5.5 इंचेज यह अलाउड है लेकिन इससे ज्यादा पड़ा हुआ तो उसके लिए अपको अडिशनल चार्ज देने पर सकते हैं तो अब बात आती है क काउनल काउन सी चीजें ईलेक्रोनिक फिर वो कैंड़ में अलाउड है चल्फों आप लेकर जा सकते हो इंपेड्ड्री डियर्स एकटाब्लेक लिए बेकर जा सकते हो आप equally लेकर जा सकते हो अप लीकशय जो रिडियो ट्रांस्मिटर है या फिर रेडियो से चलने वाले टॉइस हैं वह आलाउड नहीं है आप कैबन के अंदर नहीं लेकर जा सकते हैं फैमिलीज एक साथ होती हैं तो वह लाउड नहीं नहीं कोई लेजर पॉइंटर से कैबन में अलाउड है नेक्स्ट बात आती है मैडिकेशन की तो आप जितने भी मैडिकेशन या मैडिसेंस अपने साथ लेकर जा रहे हो तो मेक शूर कि वह आपके चैट-इंड बैगेज में हो आपके कैरियों बैगेज में ना हो अनदर तेंग इस जब को मील उसमें इंक्लूडड है या नहीं क्योंकि कुछ व्लाइस में शायद मेल नहीं है दो ही क्लाइस सब्सक्राइब कॉह करो आपको जाधा पैस्ट शेकर एकनोमी क्लास में जाने का फायदा अगर आप सेम अमाउंट में या थोड़े सी 10,000 बीज़ार जादा देकर आप बिजनस क्लास में ट्रैवल कर सकते हो प्लीज अगर आपका इतना जादा डिफरेंस नहीं है फिर्स्ट क्लास से या बिजनस क्लास से एकनॉमी क्लास का क्योंकि जालतर हम एकनॉमी क्लास में ट्रैवल करते हैं and that experience is not as good as बिजनस क्लास बिजनस क्लास में आपको एक सीट से इंडिविजिल में लेंगी और वो फ्लाइफ लाइट सीट होगी यानि कि वो पूरी की पूरी टेकलाइन हो जाएंगी आपको एक पर्सनल स्पेस में लेगा बिजनस क्लास से अगर आप ट्रैवल करोगी हो तो हाँ यह अप्सक्राइब लेकिन प्रीमियम एकशनामी या एकशनामी से बहुत ज़्यादा डिफरेंस है यह प्रीमियम लाँ सर्फिस नहीं है कि हांजी आपको कुछ नहीं दिया गया था नौ बिजनस क्लास में आपको ऐसे ट्रीट किया जैगा जैसे आपक गैस्ट आही हो तो मेक शूर कि आपके जो डिफरेंसेज है एकनामी क्लास और बिजनेस क्लास में वह जादा सिगिनिफिकेंट ना हो ठीक है यह थी बात दो डिफरेंट की और कल मैं आपको बताऊंगा की एर इंडिया में कौन-कौन सी बैगेज पॉलिसी है और चीजें अलाउन हैं कास दोन आपको कांची चीज है वह पाक कर नहीं होगी तो तासन एक जिए थी कि अ